Hello everyone, this is Deepak Nishad, welcome to my channel. I hope आप सभी लोग फिट एंड फाइन होंगे। तो फ्रेंड्स, जैसा कि हम लोग इस चैनल पे सीटेट के पीवाईक्यू के क्वेश्चन पेपर का एनालिसिस कर रहे थे, जो आने वाले सीटेट में आप लोग की हेल्प करेगा। आज भी हम लोग एक क्वेश्चन पेपर का एनालिसिस करेंगे। जैसा कि आप लोग स्क्रीन पे देख रहे हैं, है सेक्शन MATHEMATICS का, और ये है पेपर 5 जनवरी 2022 का। तो चलिए विदाउट टाइम वेस्टिंग आज का सेशन हम लोग शुरू करते हैं। चलते हैं अपने पहले क्वेश्चन पे। आज का पहला क्वेश्चन है हमारा, what should be subtracted from the sum of 9599 plus 5995 and 9995 to obtain 19,995। कह रहा है कि इन तीनों के सम को ऐड, ऐड करेंगे तो क्या सब्ट्रैक्ट करेंगे कि 19,995 मिल जाए। ओके, तो पहले क्या करेंगे हम 9599 को प्लस करिए एंड 9995, इन तीनों को पहले ऐड कीजिए, ये हो जाएगा 19, ओके, ये nine twenty eight two twenty twenty five two nine ten eleven twenty and twenty five, twenty five thousand five hundred eighty nine हो गया। हमें क्या ऑब्टेन करना है, 19,995 ऑब्टेन करना है। तो हम क्या सब्ट्रैक्ट करें इन तीनों के सम में से, तो हम इसमें से इसको माइनस कर देंगे। ओके, ये हो जाएगा 9 में से 5 गया 4, 8 में से 8, 3 में से 9 जाएगा 9। ओके, यहाँ ये 15 हो जाएगा, 15 में से 9 जाएगा, सॉरी ये 14 हो जाएगा, 14 में से 9 जाएगा 5, और यहाँ पे भी 14 में से 9 जाएगा 5। ओके, तो 5594 हमारा आंसर है। गॉट it? बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था। कह रहा है इन तीनों तीन अंकों के योग में से हम क्या घटाएं कि 19,995 हमें मिल जाए। तो पहले हम तीनों को ऐड करेंगे और उनमें से 19,995 को माइनस कर देंगे तो हमें ये आंसर मिल जाएगा। तो इसका सेकेंड ऑप्शन सही है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Which one of the following represent the fifty five lakh fifty five thousand five hundred fifty five? Okay, तो देख कह रहा है कि 55 लाख 55,000 और 555 को क्या कौन सा रिप्रेजेंट कर रहा है। तो देखिए ones tens hundred thousand ten thousand lakh ten lakh, तो ये इंडियन सिस्टम में 55 लाख 55,555, तो हमारा फर्स्ट ऑप्शन ही जो है रिप्रेजेंट कर रहा है। ओके, तो ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, पचपन लाख पचपन हजार पाँच सौ पचपन को कौन सा प्रदर्शित कर रहा है, तो हमारा फर्स्ट ऑप्शन सही है। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Kusum play with her friend in the evening when both the hand of the clock are at 6. This time on a 24 hour clock can be read as. कह रही कि कुसुम जो है अपने दोस्त के साथ शाम के समय खेल रही है जब दोनों घड़ी की दोनों सुइयां छः पर हैं, तो 24 आवर फॉर्मेट में कितना समय हो रहा होगा। 24 आवर फॉर्मेट में क्या होता है, एक से लेके 24 तक हमें शो कराता है, जो ये डिजिटल होता है। ओके, और एक एनालॉग घड़ी होती है जिसमें एक से लेके 12 तक पहले घूमती है, फिर 12 से लेके 12 तक घूमती है, तब जाके 24 घंटा कंप्लीट होता है। तो शाम के साढ़े छः बजे हैं तो 24 घंटे के फॉर्मेट में क्या टाइम होगा, 1830 आवर। ओके, एटीन बज के थर्टी मिनट, गॉट it. साढ़े शाम के साढ़े छः ही बजे होंगे जब दोनों सुइयां आर एंड और मिनट हैंड जब दोनों सिक्स पे होंगी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। वही है, कुसुम अपने मित्रों के साथ खेल रही है, तो इसका राइट ऑप्शन क्या है, थर्ड ऑप्शन। शाम के अट्ठारह बज के तीस मिनट होंगे चौबीस घंटे वाली प्रक्रिया में, प्रणाली में, सॉरी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Sum of the fraction three upon fifteen and seven by twelve. देखिए कितना सिंपल सा क्वेश्चन पूछ रखा है। थ्री बाई फिफ्टीन और सेवन बाई ट्वेल्व का हमें योग निकालना है, तो फिफ्टीन और ट्वेल्व का एलसीएम निकालेंगे, ये हो जाएगा सिक्सटी, ये फिफ्टीन फोर जा सिक्सटी, तो फिफ्टीन फोर थ्री जा ट्वेल्व प्लस ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी, तो फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, तो ये कितना हो जाएगा seven forty seven upon sixty, that is हमारा सेकेंड ऑप्शन सही है। ओके, ये प्राइमरी लेवल का पेपर है इसलिए बहुत सिंपल क्वेश्चन पूछता है। भिन्न तीन बटे पंद्रह और सात बटे बारह का योग पूछा है तो सैंतालीस बटे साठ हो जाएगा। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। A square has a boundary of 20 centimeter from the corner of this square. A small square of side 1 centimeter is cut off. What will be the change in the boundary of new shape? देखिए क्वेश्चन फिर से रिपीट हुआ है, बस डायमेंशन उसकी चेंज कर दी गई है। एक स्क्वायर है जिसकी भुजा, प्रत्येक भुजा 20 सेंटीमीटर की है। ओके, और उसमें से क्या किया गया, प्रत्येक कॉर्नर से एक सेंटीमीटर स्क्वायर वाले एक सेंटीमीटर का स्क्वायर काट के निकाल दिया गया है। ओके, तो उसके परिमाप में क्या चेंज होगा, तो देखिए फिगर फिर कैसा हो जाएगा, कुछ ऐसा हो जाएगा। ओके, ये भुजा हो जाएगी 18, ये एक, ये एक, फिर ये एक और ये 18, ये एक, ये एक, इस तरह से इसकी डायमेंशन हो जाएगी। तो देखिए 18, ये 18, 19 और 20, उसकी बाउंड्री में कोई चेंज नहीं हो जाएगा होगा। ओके, हो सकता है क्षेत्रफल में कमी आ जाएगी थोड़ी, लेकिन जो है उसके परिमाप में कोई बाउंड्री में कोई चेंज नहीं होगा। ऑप्शन है the boundary of a new shape will be two centimetre less than two centimetre less हो जाएगा, नहीं। The boundary of new shape will be four centimetre, नहीं। The boundary of the shape new shape will be equal to the boundary of the square, जो न्यू शेप होगा उसकी बाउंड्री जो है पुराने वाले स्क्वायर के बराबर होगी। ओके, तो हमारा थर्ड ऑप्शन क्या है, सही है। पहले भी ऐसे क्वेश्चन पूछा जा चुका है, बस उसमें डायमेंशन अलग थी। तो उसमें ध्यान रखिएगा कि जो बाउंड्री है या परिमाप है वो कभी भी चेंज नहीं होगा, नए आकार की परिसीमा वर्ग की परिसीमा के बराबर होगी। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Five student measure the length of their pencil using a scale and the result were as follows. पांच बच्चों ने या पांच छात्रों ने अपनी पेंसिलों को लंबाई नापी और इस तरह का डाटा निकाला। What is the average length of all the pencil? Average length पूछा है तो पहले हम सबको ऐड करना पड़ेगा। ओके, 15.5 है, 12 है, 12.0 हो जाएगा, 11.8, 9.7 and 7 centimetre. Okay, 8 plus 7 15 plus 5 20, 2 carry हो जाएगा, 2 plus 5 7, 7 plus 2 9, 9 plus 1 10, 10 plus 9 19, 19 plus 7 26, 2 56, 5 pencil है। ओके, तो कितना हो जाएगा, 5 11 जा 55। ओके, 1 और 0 हो जाएगा तो, तो ये हो जाएगा 11.2 सेंटीमीटर। तो सभी पेंसिलों की जो औसत लंबाई कितनी हो जाएगी, 11.2 सेंटीमीटर। ओके, यहाँ पे जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ग्यारह दशमलव दो मीटर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। 18 square of size 2 centimetre each can cover a currency note. How many square are required to cover three such note? कह रहे हैं अट्ठारह स्क्वायर्स चाहिए दो सेंटीमीटर के भुजा वाले एक करेंसी नोट को ढकने के लिए, तो तीन नोट को ढकने के लिए कितने स्क्वायर्स, कितने वर्ग की आवश्यकता होगी। तो देखिए यहाँ इसके स्क्वायर के डायमेंशन से कुछ लेना देना नहीं है, सिंपल सा है। एक करेंसी नोट को ढकने के लिए 18 लग रहे हैं, तो तीन करेंसी नोट को कितने लगेंगे, थ्री इंटू एटीन कर दीजिए, दैट इज फिफ्टी फोर। बस हमें 54 स्क्वायर लगेंगे। यहाँ पे डायमेंशन का कोई लेना देना नहीं है। ओके, ये याद रखिए एक करेंसी नोट को ढकने के लिए 18 वर्ग लग रहे थे, तो तीन करेंसी नोट को ढकने के लिए चौवन वर्ग लगेंगे। ओके, तो ये हमारा फोर्थ ऑप्शन सही है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आइडेंटिफाई द क्वाड्रिलेटरल, कह रहे हैं इसमें चतुर्भुज को पहचानना है। I have two lines of symmetry, मेरे पास दो लाइन है सिमेट्री की, all my angles are 90 degree, और कह रहे हैं मेरे सारे एंगल कितने हैं, 90 डिग्री हैं। ओके, समकोण है। तो कौन सी पर स्क्वायर्स में भी जो है 90 डिग्री होती है, लेकिन स्क्वायर में क्या होती है, उसमें बहुत सारी सिमेट्री होती है क्योंकि सारी भुजाएँ बराबर होती हैं, तो स्क्वायर नहीं हो सकता। रोम्बस में एंगल्स 90 डिग्री नहीं होते, डायगोनल्स 90 डिग्री पे कट करते हैं, लेकिन वो जो है उसमें ऑब्ट्यूज और एक्यूट एंगल होते हैं। रेक्टेंगल, रेक्टेंगल में 90 डिग्री हो सकते हैं, और पैरेललोग्राम तो दो लाइन पैरेलल हो सकती है। ये स्क्वायर भी पैरेललोग्राम है, रोम्बस भी पैरेललोग्राम है और रेक्टेंगल भी पैरेललोग्राम है। इस क्वेश्चन के हिसाब से जो आंसर होगा वो हमारा थर्ड ऑप्शन हो जाएगा, आयत इन दो कंडीशंस को फॉलो करेगा। ओके, जो रेक्टेंगल है इन दो गिवन प्रॉपर्टी को कैरी करता है। चतुर्भुज को पहचानिए तो मेरी दो सममित रेखाएँ हैं और मेरे सभी कोण 90 डिग्री हैं, तो इसका आंसर है थर्ड ऑप्शन आयत। ओके, समचतुर्भुज एक स्क्वायर होता है ऐसे रोम्बस। ओके, तो इसके एंगल जो है 90 डिग्री तो नहीं होते हैं, ये एक्यूट एंगल होते हैं, ये ऑब्ट्यूस एंगल होता है। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
Shirts in a four colour blue, yellow, black, white are available in packet of five, ten, twelve and fifteen respectively. कह रहे हैं शर्ट्स हैं चार कलर में, ब्लू है, येलो है, ब्लैक है और वाइट है, ठीक है। वो पैकेट्स में अवेलेबल हैं किसमें, पाँच के, दस के, बारह के और पंद्रह के। If a shopkeeper want to buy equal number of shirt of each colour, what is the minimum number of packet of different colour he should buy. उसको बराबर बराबर सारी शर्ट्स खरीदनी है तो कितने कितने पैकेट्स खरीदने पड़ेंगे ये पूछा है। तो देखिए ये सिंपल सा क्वेश्चन है एलसीएम का, लघुत्तम समापवर्त्य। फाइव, टेन, ट्वेल्व और फिफ्टीन का एलसीएम निकालेंगे। ओके, तो वैसे तो इसका एलसीएम सिक्सटी आ जाएगा, फिर भी मैं निकाल के बता दे रहा हूँ। ये फाइव, सिक्स एंड ट्वेंटी फाइव, फिर टू से ले जाएंगे, ये फाइव नहीं जाएगा, फाइव नहीं जाएगा, थ्री जाएगा एंड ट्वेंटी फाइव। फिर किससे जाएंगे, थ्री से जाएंगे, फाइव नहीं जाएगा, फाइव नहीं जाएगा, वन और ये ट्वेंटी फाइव। फिर फाइव से ले जाइए, ये जाएगा फाइव, वन टाइम्स, वन टाइम्स और ये फाइव और ये फाइव। सॉरी यहाँ पे फिफ्टीन था, यहाँ पे गलती कर दी है, मिस्टेक हो गई है। तो ये यहाँ पे थ्री फाइव या फिफ्टीन यहीं से हो जाएगा और यहाँ पे फाइव से ले जाने की ज़रूरत नहीं है। तो टू टू जा फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी एलसीएम आ जाएगा। तो उसको साठ शर्ट्स अभी खरीदनी पड़ेंगी बराबर। तो अगर पाँच का पैकेट है ब्लू शर्ट का तो उसको कितने पैकेट खरीदने पड़ेंगे, बारह पैकेट। तो ब्लू का बारह पैकेट ये है, ब्लू के बारह पैकेट। येलो के दस शर्ट आ रही थी एक पैकेट में, साठ शर्ट खरीदने के लिए उसे छः पैकेट खरीदने पड़ेंगे। ओके, ब्लैक बारह शर्ट आ रही थी एक पैकेट में, तो साठ शर्ट खरीदने के लिए पाँच पैकेट खरीदने पड़ेंगे। और वाइट शर्ट पंद्रह आ रही थी तो साठ शर्ट खरीदने के लिए चार पैकेट खरीदने पड़ेंगे। तो ये हमारा थर्ड ऑप्शन सेटिस्फाइड कर रहा है। ओके, चार रंग नीला, पीला, काला और सफ़ेद के कमीजों को क्रमशः पाँच, दस, बारह और पंद्रह के पैकेट में उपलब्ध है। यदि दुकानदार को चारों रंगों की कमीजें समान संख्या में खरीदनी है तो उन्हें इस तरीके से खरीदना पड़ेगा। नीले के बारह पैकेट, पीले के छः पैकेट, काले के पाँच पैकेट और सफ़ेद के छः पैकेट। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
Renuka decided to use nail and a rope to make a circle on the ground. She took a thin rope and tied nail to both ends of the rope. Then she made a circle with the help of her friend. Which of the following statement is correct in the given situation? Renuka जो है एक रस्सी लेती है और कुछ कील लेती है, ठीक है, और वो ज़मीन पे एक सर्कल बना रही है रस्सी और कीलों का इस्तेमाल करके, और अपने दोस्त की भी मदद लेती है। वो क्या करती है, रस्सी के दोनों सिरों पर कील बाँध देती है, एक अपनी दोस्त को दे देती है कि बीच में जैसे सेंटर काट दीजिए, और बाकी वो रोप को रोटेट करती है ऐसे, ओके, इस तरीके से रोटेट करती है। तो इसमें से कौन सा कथन सही है? The length of rope is equal to the length of the chord of the circle. जो लेंथ है रोप की वो सर्कल के कॉर्ड के बराबर होगी। कॉर्ड क्या होती है? टू गिवन पॉइंट्स सर्कल के अंदर या बाउंड्री के ऊपर टू गिवन पॉइंट से ड्रॉ होने वाली लाइन को हम कॉर्ड कहते हैं। ओके, सेकंड है the length of the rope is equal to the length of the diameter. जो रोप की लेंथ होगी वो सर्कल के डायमीटर के बराबर होगी, नहीं, ये भी स्टेटमेंट सही नहीं है। The length of the rope is equal to the length of the radius of the circle. जो लेंथ होगी रोप की वो सर्कल के रेडियस के बराबर होगी। तो देखिए यहाँ पे एक कील गड़ी है और एक कील यहाँ से बाहर बाहर रोटेट की जा रही है, तो ये जो सेंटर से लेके सरकमफ्रेंस तक जो लेंथ होती है उसे ही हम रेडियस कहते हैं। तो यही जो है रोप की लेंथ हो जाएगी। तो थर्ड स्टेटमेंट हमारा अपर सिचुएशन के हिसाब से सही है। फोर्थ है the length of rose rope is equal to the circumference of the circle, उसके परिमाप के बराबर है, नहीं, हमारा थर्ड ऑप्शन सही है। जो रस्सी की जो लंबाई होगी वो वृत्त की त्रिज्या के बराबर होगी। ओके, तो यहाँ पे रेणुका ने जिस तरह से सर्कल बनाया है उसके हिसाब से कथन जो सही है, प्रयोग की गई रस्सी की लंबाई उस वृत्त की त्रिज्या की लंबाई के बराबर है। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। How many total complete packet of three by four K G can be made from the fifty one whole two by three K G amount of sugar. देखिए कह रहा है कि इतना टोटल शुगर है और इतने के पैकेट्स बनाने हैं, तो कितने पैकेट बन सकते हैं। तो पहले हम इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं। थ्री वन जा थ्री, थ्री फाइव जा फिफ्टीन प्लस टू, तो ये हो जाएगा one fifty five upon three K G तो टोटल शुगर है। और थ्री बाई फोर के जी के पैकेट्स बनाने हैं तो इसको थ्री बाई फोर से डिवाइड कर देंगे, तो ये कैसे हो जाएगा one fifty five अपॉन थ्री, ये फ्रैक्शन का रेसिप्रोकल हो जाएगा फोर बाई थ्री। ओके, जब इस तरह एक फ्रैक्शन को दूसरे फ्रैक्शन से डिवाइड करते हैं तो पहले का डिनोमिनेटर दूसरे के न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई होता है और न्यूमरेटर पहले का न्यूमरेटर दूसरे के डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई होता है। ओके, तो ये कितना हो जाएगा, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी टू, फोर वन जा फोर, फाइव सिक्स, सिक्स ट्वेंटी और ये हो जाएगा नाइन। अब सिक्स ट्वेंटी को नाइन से डिवाइड करेंगे तो कितना होगा, सिक्सटी टू, नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री होता है, सेवन टाइम्स तो जाएगा नहीं, सिक्स टाइम ले जाना पड़ेगा, नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर होगा, सिक्सटी टू में से फिफ्टी फोर जाएगा तो कितना बचेगा, एट और जीरो, तो नाइन नाइन जा एट्टी वन, नाइन टाइम्स ले नहीं जा सकते तो नाइन एट जा सेवेंटी टू ले जाएंगे, तो सिक्सटी एट जो है ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट कंप्लीट पैकेट बन जाएंगे। कंप्लीट पूछा है, पॉइंट में नहीं पूछा है, तो कंप्लीट पैकेट कितने बन जाएंगे, सिक्सटी एट पैकेट्स बन जाएंगे इतने केजी शुगर से। ओके, तो इस सिचुएशन के हिसाब से दिए हुए जो कंप्लीट पूरी तरह से पैकेट जो बन जाएंगे वो सिक्सटी एट बन जाएंगे, एक कुछ एक्स्ट्रा बन जाएगा लेकिन वो इनकम्प्लीट होगा। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Which of the following statement is correct, कौन सा कथन जो है सही है। One is a prime number, one एक अभाज्य संख्या है, नहीं। One is a composite number, one एक कंपोजिट नंबर है। कंपोजिट नंबर क्या होता है, जिस भी नंबर के मोर देन टू फैक्टर्स होते हैं उसे हम कंपोजिट नंबर कहते हैं। और सबसे स्मॉलेस्ट कंपोजिट नंबर कौन सा है, फोर। ओके, जिसके वन, टू और फोर, तो यहाँ पे मोर देन टू फैक्टर्स हैं। और प्राइम नंबर क्या होते हैं, जिसके सिर्फ टू फैक्टर्स होते हैं, एक तो वन और एक वो खुद। और सबसे स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर कौन सा है, टू। ओके, और ये two is the only even prime number, बाकी सारे जो होते हैं ऑड प्राइम नंबर होते हैं। तो वन एक कंपोजिट नंबर भी है, one is both a prime and composite, wrong, one is neither a prime और nor a composite number. Fourth statement सही है कि वन ना तो प्राइम नंबर है और ना ही कंपोजिट नंबर है। Okay, one is a universal factor, ये हम कह सकते हैं। तो कौन सा कथन जो सही है, एक ना तो अभाज्य संख्या है और ना ही एक भाज्य संख्या है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। The angle of a triangle in the ratio five ratio six ratio seven, what is the measure of the smallest angle. एक त्रिभुज के कोणों का अनुपात दे रखा है फाइव रेशियो सिक्स रेशियो सेवन, सबसे स्मॉलेस्ट एंगल पूछ रखा है, सबसे न्यूनतम कोण। तो देखिए कैसे मान लेंगे, मान लीजिए five x plus six x plus seven x, और इसको त्रिभुज के तीनों कोण के योग के बराबर कर देंगे। त्रिभुज के तीनों कोण का योग होता है एक सौ अस्सी डिग्री, ये हो जाएगा एटीन एक्स तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 180 degree upon 18, that is 10 degree. तो पहला था 5x, that is 5 into ten fifty degree, ये हो जाएगा six x, six into ten sixty degree and seven in seven x, that is seven into ten seventy degree. तो सबसे स्मॉलेस्ट हमसे पूछ रखा है तो 50 डिग्री यहाँ पे सबसे न्यूनतम कोण हो जाएगा। ओके, सबसे जो छोटा कोण हो जाएगा यहाँ पे वो 50 डिग्री है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Bimal bought a packet of candle on his birthday. He gave one third to John, one fourth to Radha, one fifth to Susmita and one six to Mikku. He ate remaining 6 candle. How many candle were there in the packet? Candle की बात कर रखी है और खाने की भी बात कर रखी गई है। देखते हैं जॉन जो, जो बिमल ने कुछ कैंडल्स लाए पैकेट के, ओके, उसने क्या कर दिया, जॉन को कितना दे दिया, 1/3 दे दिया। पहले तो हम, और राधा को 1/4 दे दिया, सुस्मिता को 1/5 दे दिया और मिक्कू को 1/6 दे दिया। और बिमल के पास अभी 6 बचे हैं। ओके, तो टोटल वो कितने पैकेट्स लाया था। इस तरह का जब भी क्वेश्चन है तो हम क्या करते हैं, हमें कैंडल्स पता नहीं है तो हमें एक्स कैंडल मानना होता है, लेकिन मान लीजिए 1 पहले पूरा कंप्लीट 1 मानेंगे और उनमें से इन सभी फ्रैक्शन को जोड़ के माइनस कर देंगे। One by three plus one by four plus one by five plus one by six. Okay, ये एक्स है और उसमें से बचा हुआ क्या है, 6 है, तो इसके बराबर कर देंगे, ये हो जाएगा 1 माइनस इन सबका एलसीएम कितना आ जाएगा, 3 4 5 एंड 6 का जो एलसीएम होगा वो होगा 60। यहाँ पे हो जाएगा 20 प्लस 15 प्लस 12 प्लस कितना हो जाएगा 10। तो ये हो जाएगा, सिंपल करेंगे तो इसको हो जाएगा 60 minus fifty seven upon sixty x. Okay, तो हो जाएगा six equal to three upon sixty x, तो इतना हो जाएगा 3 से 60 को काटेंगे 20 और x की वैल्यू निकालने के लिए क्या करेंगे, 6 इंटू ट्वेंटी कर देंगे, x की वैल्यू यहाँ से हमें निकल जाएगी। तो हमारा आंसर कितना हो जाएगा 120 डिग्री। ओके, पहले हम उसको, हमें पैकेट का पता नहीं है तो हम उसको वन मान लेंगे। मान लीजिए वन थी, उसमें से फ्रैक्शन फ्रैक्शन करके उसने बांट दिया और फिर भी उसके पास छः बची हुई हैं। तो इस तरीके से हम जो है कैंडल्स निकाल लेंगे कि सबसे पहले वो कितने कैंडल्स लाया था पैकेट में। ओके, तो 120 कैंडल्स थी। तो यहाँ पे जो हमारा ऑप्शन है सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। The sum of seven consecutive even number arranged in an increasing order is 98. What is the third number in this order? कह रहे सात लगातार सात क्रमित सम संख्याओं का योग क्या है? 98 है। ओके, तो थर्ड नंबर क्या है? तो इस तरह का क्वेश्चन दे है को क्या करिए, सीधे सेवन नंबर है ना, तो x या x plus one ऐसा मानने की कोई जरूरत नहीं है। 98 को सेवन से डिवाइड कर दीजिए, हमें औसत पता चल जाएगा। तो ये हो जाएगा 14, और ये कौन सा नंबर होगा? ये फोर्थ नंबर होगा। ओके, ये सबका एवरेज पता चलेगा, पता लगा लेंगे। 98 को 7 से डिवाइड कर दीजिए, 14 नंबर हो, और 14 हमेशा फोर्थ नंबर होगा। 7 अगर सात नंबर दिए हैं तो उसमें से फोर्थ नंबर 14 होगा। हमसे पूछा है थर्ड नंबर, तो 14 से पहले कौन सा इवन नंबर होता है? 12। और यही पे क्या, यही क्या हो जाएगा, हमारा आंसर हो जाएगा। Okay, what is the third number in this order? That is 12। हमें स्मार्टली मैथ्स करना है, कैलकुलेटिव नहीं करना है। बहुत ज़्यादा कैलकुलेट पहले x माने फिर x plus two माने, इक्वेशन बनाए, तो इस तरीके से हमें कुछ नहीं करेंगे, टाइम वेस्ट करेंगे। ओके, तो हमारा राइट ऑप्शन फर्स्ट है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो यहाँ पे हमारा जो आंसर है वो ट्वेल्व आंसर है। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब यहाँ से हमारी मैथ की पेडागॉजी स्टार्ट हो जाएगी। Following three statement have been given in the context of teaching number to student of early primary classes. Three statement दिए हुए हैं कि प्राथमिक स्तर पर नंबरों के पढ़ाने के संदर्भ में क्या दिया है। Encourage student to think about number and quantity of object when these are meaningful to them. बच्चों को एनकरेज करना है कि वो नंबरों के बारे में सोचे, क्वांटिटीज़ के बारे में सोचे ऑब्जेक्ट से जब वो मीनिंगफुल हो। Encourage student to learn counting by recalling number name. बच्चों को एनकरेज करना है कि वो नंबरों को याद करें, नंबर नेम याद करके।
Encourage student to make set with movable object, या बच्चों को एनकरेज करना है कि वो सेट्स बनाएं विथ मूवेबल ऑब्जेक्ट से। तो हमें किस चीज़ के लिए एनकरेज करना है बच्चों को, यहाँ पे ये पूछ रखा है। तो देखिए यहाँ जो तीनों स्टेटमेंट है उसमें से फर्स्ट ऑप्शन सही है कि बच्चों को एनकरेज करना है कि वो नंबरों के बारे में सोचें कि उनका यूज क्या है, वो क्यों हम पढ़ रहे हैं, ये सब जानना है। उनको रिकॉल या रोट मेमोराइजेशन पे जोर नहीं देना है। सी है encourage student to make set with movable object, हमें कंक्रीट ऑब्जेक्ट का यूज करके प्राइमरी लेवल पे बच्चों का सिखाना चाहिए, तो बच्चों को इस चीज़ के लिए एनकरेज करना चाहिए। तो सी ऑप्शन भी सही है, तो हमारा यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा। A and C will be the correct for the above context. Okay, Hindi में समझ लीजिए। शुरुआती प्राथमिक कक्षाओं में विद्यार्थियों को संख्याओं के शिक्षण में संदर्भ में निम्नलिखित तीन कथन दिए गए हैं। पहला है, विद्यार्थियों को वस्तुओं की संख्या एवं उनकी राशियों के बारे में सोचने के लिए प्रोत्साहित करें जब वे उनके लिए अर्थपूर्ण हो। सही है। अंकों के नामों को याद करके गिनती सीखने के लिए विद्यार्थियों को प्रोत्साहित करना है, अंकों के नामों को याद करने के नहीं। विद्यार्थियों के चल वस्तुओं के समुच्चय बनाने में प्रोत्साहित करना है। ये कंक्रीट मटेरियल का यूज करके, मैनिपुलेटिव्स का यूज करके हमें उन्हें सिखाना है। ओके, तो हमारा ए और सी ऑप्शन सही था, इसलिए हमारा फर्स्ट ऑप्शन सही है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Which of the following represent the correct sequence of geometrical reasoning level according to Van Hiele theory? देखिए वैन हीले जो थे मैथमेटिशियन, उन्होंने ज्योमेट्रिकल रीजनिंग के लिए कुछ लेवल्स बता रखे हैं, तो उसको हमें अरेंज सही ऑर्डर में बताना है। पहला है विजुअलाइजेशन, रिलेशनशिप, डिडक्शन, एनालिसिस या एक्सियोमेटिक्स। सेकंड है रिलेशनशिप। सेकंड तो हो ही नहीं सकता क्योंकि पहले ही रिलेशनशिप हम नहीं बना लेंगे, विजुअलाइजेशन तो जरूरी है ही है। थर्ड है visualisation, analysis, relationship, deduction and axiomatic. And fourth है एनालिसिस, ये भी नहीं करना है कि पहले ही एनालिसिस करेंगे। फर्स्ट और फोर्थ में से, फर्स्ट और थर्ड में से हमारे ऑप्शन सही होंगे कि पहले विजुअल करेंगे, फिर रिलेशनशिप करेंगे, रिलेशनशिप बनाएंगे, डिडक्शन करेंगे या एनालिसिस करेंगे या एक्सियोमेटिक्स करेंगे। थर्ड है विजुअलाइजेशन करेंगे, पहले देखेंगे फिर उसका एनालिसिस करेंगे क्या चीज़ है, किस तरह का दिख रहा है, रिलेशनशिप बनाएंगे, हाँ हमने पहले इसको कहीं देखा है कि नहीं देखा है, फिर डिडक्शन करेंगे और फिर एक्सियोमेटिक करेंगे, फिर इसको वेरीफाई करेंगे। तो ये जो है ये स्टेप सही है, करेक्ट ऑर्डर जो है ज्योमेट्रिकल रीजनिंग के लिए ये दिया है, visualisation, analysis, relationship, deduction and axiomatics. Okay, तो निम्नलिखित में कौन से वैन हीले के अनुसार ज्यामिति विवेचन के स्तरों को सही क्रम में निरूपित करता है? तो दृश्यीकरण, पहले दृश्य करेंगे, विश्लेषण, संबंध पहचानेंगे, निगमन करेंगे, कुछ कंक्लूजन पे उतरेंगे और फिर स्वयं सिद्ध करेंगे, वेरीफाई करेंगे। ओके, तो ये सही क्रम है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Which of the following statement is not appropriate for mathematical task? इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है मैथमेटिकल टास्क के लिए? When students are challenged with appropriate mathematical tasks, there is a probability that they become confident in their ability to handle difficult problem. Okay, जब स्टूडेंट को अप्रोप्रिएट मैथमेटिकल टास्क से चैलेंज किया जाएगा, उनके सामने चुनौती रखी जाएगी, यह संभावना है कि वो कॉन्फिडेंट हो जाएंगे प्रॉब्लम को हैंडल करने के लिए। थर्ड है, सॉरी सेकंड है, it is a mathematical task is difficult, it can not be engaging for student. अगर मैथमेटिकल टास्क डिफिकल्ट हो जाएगा तो बच्चे उसमें इंगेज नहीं रहेंगे, ये संभावना है। थर्ड है, mathematical task should encourage student to become autonomous learner. Mathematical task जो है बच्चों को एनकरेज करता है कि वो एक ऑटोनोमस लर्नर बने। हिंदी में इसका है विद्यार्थी को स्वायत्त, मतलब और खुद प्रॉब्लम को सॉल्व करें, इसके लिए एनकरेज करता है। फोर्थ है, mathematical task should provide flexibility for exploring alternative path to solve the problem. Mathematical task ऐसी फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करते हैं ताकि वो अल्टरनेटिव रास्ते ढूंढ सकें एक प्रॉब्लम के लिए, तो ये भी सही है। ऑटोनोमस स्वयं सिद्ध थे, खुद सॉल्व करके देखें। फर्स्ट भी सही है, ये ज़्यादा सही नहीं है कि it is a mathematical task is difficult, it can not be engaging for student. Mathematical task अगर डिफिकल्ट हो जाएगा तो बच्चे उसमें इंगेज नहीं होंगे। हो सकता है बच्चे उसी को ले, उसको लेके जो है सॉल्व करें। ओके, तो ये स्टेटमेंट हमारे लिए सेकंड ऑप्शन सही है क्योंकि हमसे गलत पूछा ही था। ओके, तो सेकंड ऑप्शन सही है कि निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन गणितीय कार्यों के लिए उपयुक्त नहीं है। अगर गणितीय कार्य कठिन है तो वह विद्यार्थी को व्यस्त नहीं रख सकता, एकदम से हम नहीं कह सकते। ओके, बाकी सब हम सारे ऑप्शन सही हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Which skill is expressed in the following statement that will help a child to understand the quantification of the object? The child mentally include 1 in 2, 2 in 3, 3 in 4, 4 in 5 and so on so forth. कह रहा है इस which skill is expressed, कौन सा कौशल जो है यहाँ पे एक्सप्रेस किया गया है इफ बच्चे जो है ऑब्जेक्ट का क्वांटिफिकेशन समझ जाते हैं।
वो वन को टू में, टू को थ्री में, थ्री में फोर, थ्री को फोर में, फोर को फाइव में और आगे ऐसे बढ़ते हैं। तो किस तरह का कौशल प्रदर्शित कर रहे हैं? Equality, hierarchical inclusion, reverse conversation, normalisation. तो देखिए यहाँ पे एक वो सीक्वेंस से बढ़ रहे हैं, तो यहाँ पे जो वो कौन सा स्किल प्रेजेंट कर रहे हैं? Hierarchical inclusion. ओके, निम्नलिखित कथन में से कौन सा कौशल व्यक्त किया गया है जो वस्तुओं के प्रमात्रीकरण को समझने के लिए बच्चे में सहायता करेगा? बच्चा मनोगत दो में एक, तीन में दो, चार में तीन, पाँच में चार आदि आदि सम्मिलित करता है, तो ये पदानुक्रमिक समावेशन है। गॉट it? ये इसका राइट ऑप्शन है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Which of the following is the most appropriate strategy to introduce the concept of fraction in primary mathematics? कौन सा जो सबसे उचित तरीका है प्राथमिक स्तर पर भिन्नों की अवधारणा को प्रदर्शित करने के लिए? Posing a word problem on fraction, पहले ही वर्ड प्रॉब्लम दे देंगे, नहीं। Showing a picture chart, picture chart दिखाएंगे, नहीं। Represent a fraction on a number line, number line तो हायर क्लासेस में किया जाता है। Doing paper folding activities with symmetrical rectangular strip and circular cutout, paper folding activity में रेक्टेंगुलर स्ट्रिप और सर्कुलर कटआउट्स का रिप्रेजेंट करेंगे। ओके, कंक्रीट टू ऑब्जेक्ट हमें पढ़ना है, फ्रॉम नोन टू अननोन जाना है। ओके, तो ये हमारा फोर्थ ऑप्शन सही है कि पहले आप उसको केक के माध्यम से, पिज़्ज़ा के माध्यम से इस तरह का यूज करके कागज़ की आवश्यक पट्टियों और वृत्ति बनाकर कटआउट के साथ रिप्रेजेंट करेंगे, तब वो फ्रैक्शन की अवधारणा को समझ सकेगा। ओके, तो ये हमारा फोर्थ ऑप्शन सही है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Given below are two statement marked as assertion and reason are. Assertion क्या कह रहा है? Mathematic curriculum in primary school must progress from concrete to abstract. जो प्राइमरी लेवल पे MATHEMATICS होता है, गणित पाठ्यक्रम होता है, वह कंक्रीट से कंक्रीट टू एब्स्ट्रैक्ट, मूर्त से अमूर्त की तरफ जाना चाहिए, बात सही है। Primary class student start doing mathematic without thinking. प्राथमिक क्लास के जो बच्चे हैं वो मैथ गणित के कार्य करते हैं बिना सोचे समझे करते हैं। तो क्या हम ये कह सकते हैं बिना सोचे समझे करते हैं?
तो इस तरीके से तो हम नहीं कह सकते कि वो बिना सोचे ही समझे कह सकते हैं, करते हैं। तो हमारा फर्स्ट ऑप्शन तो सही है, लेकिन सेकंड ऑप्शन, सेकंड जो है वो रीजन भी सही नहीं है। तो यहाँ पे हमारा थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा, A is true but R is false. Okay, प्राथमिक के विद्यालय में गणित पाठ्यचर्या को मूर्त से मूर्त की ओर बढ़ना चाहिए, ये बात तो सही है, लेकिन प्राथमिक कक्षा में विद्यार्थी बिना चिंतन सोचे गणित करना आरंभ कर देते हैं, इस तरह का नहीं है। उनको इस तरह से सिखाया भी नहीं जाता है कि बिना सोचे वो कार्य करने लगे। तो थर्ड ऑप्शन यहाँ पे सही है, ए सही है परंतु आर गलत है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। According to NCF 2005, which is the most appropriate statement about classroom based assessment in mathematics? NCF 2005 के अनुसार कौन सा सबसे बेहतर कथन है कि क्लासरूम बेस्ड असेसमेंट, कक्षा बेस्ड जो आकलन होता है गणित के लिए, तो उसके लिए कौन सा सबसे अप्रोप्रिएट स्टेटमेंट है? It should not merely be done for evaluating the student, rather should be done for providing feedback and improving teaching learning process. ये सिर्फ बच्चों का आकलन करने के लिए नहीं किया जाना चाहिए, पास या फेल की तरह। ये आकलन किया जाना चाहिए कि उनमें क्या इम्प्रूवमेंट हो रहा है, कहाँ पे मिसकंसेप्शन हो रहा है, क्या मिस्टेक्स हो रही है। इस तरह का इम्प्रूवमेंट और फीडबैक प्रोवाइड करने के लिए आकलन किया जाना चाहिए। बात तो सही है। सेकेंड है, it must be done to rank the student, बच्चों को रैंक देने के लिए किया जाना चाहिए, ये नेगेटिव वर्ड है। It should not be part of mathematical instruction but should be done separately, ये मैथमेटिकल पार्ट का इंस्ट्रक्शन है ही नहीं, इसको सेपरेट करना चाहिए, ये भी नहीं है। Self assessment is not possible in primary classes, self assessment primary class में पॉसिबल ही नहीं है। तो हमारा फर्स्ट ऑप्शन ज़्यादा सही है कि ये आकलन से पास फेल रैंक के लिए नहीं करना चाहिए, आकलन इसलिए करना चाहिए कि बच्चे कितना सीख रहे हैं, कैसे सीख रहे हैं, क्या कॉन्सेप्ट बना रहे हैं और कितना उनमें इम्प्रूवमेंट हो रहा है। ओके, ये ऑप्शन हमारा फर्स्ट सही है। तो राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 के अनुसार गणित में कक्षा पर आधारित आकलन के बारे में कौन सा कथन अति उपयुक्त है? तो इसे सिर्फ विद्यार्थियों के मूल्यांकन के लिए नहीं करना चाहिए, बल्कि प्रतिपुष्टि प्रदान करने एवं शिक्षण अधिगम की प्रक्रिया का सुधारने के लिए भी करना चाहिए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Which of the following statement is are true about mathematic learning among primary grade learner? फिर कह रहा है कि प्राथमिक स्तर पर गणित सिखाने के लिए कौन से कथन सही हैं?
Children come to school with some idea about mathematics. बच्चे स्कूल आते हैं तो गणित की कुछ अवधारणा लेके आते हैं, बात सही है, एकदम ब्लैंक स्लेट नहीं आते। Children idea about mathematics before coming to school are irrelevant for school mathematics. जो बच्चे आइडिया लेके आते हैं गणित के लिए तो वो स्कूल के लिए अनुपयोगी होता है। इस तरीके से तो हम नहीं कह सकते कि एकदम अनुपयोगी होता है, क्योंकि कुछ सीख के आते हैं उसी के बेस पे तो हम आगे सिखाते हैं। सी है children develop spatial understanding only by studying geometry. जो बच्चे हैं वो जो स्थानिक समझ है उसको सिर्फ ज्योमेट्री पढ़ के समझ सकते हैं, ये भी हम नहीं कह सकते एकदम कि सिर्फ ज्योमेट्री ही पढ़ के वो जो स्थानिक समझ समझ सकते हैं। डी है children in primary classes are able to identify shapes in their surrounding. जो प्राथमिक स्तर पर बच्चे होते हैं वो शेप्स को, वर जो आकार है उसको अपने आसपास देख के पहचान सकते हैं, तो यहाँ पे ये भी सही है। लेकिन ये दो जो बी और सी जो ऑप्शन है ये सही नहीं है कि जो वो आइडिया लेके आते हैं वो इर्रेलेवेंट होते हैं और जो स्पेशल स्थानिक जो समझ है वो सिर्फ ज्योमेट्री पढ़ के समझ सकते हैं। तो ये दोनों ऑप्शन सही नहीं है, ए और डी सही है, तो हमारा ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा ए एंड डी। ओके, बच्चे विद्यालय में गणित के बारे में कुछ विचार मतों के साथ आते हैं, ये भी सही है। ले और प्राथमिक कक्षाओं में बच्चे अपने परिवेश में आकृतियों को पहचानने में सक्षम होते हैं, ये दोनों ऑप्शन सही है, इसलिए हमारा फर्स्ट ऑप्शन सही है। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। According to NCF 2005 framework, important feature of mathematics curriculum is are. NCF 2005 के अनुसार जो गणितीय पाठ्यक्रम होता है उसके लिए क्या इंपॉर्टेंट फीचर है, महत्वपूर्ण क्या है? It should be ambitious and coherent, ये एम्बिशियस और कोहेरेंट होना चाहिए। It should be activity oriented, activity oriented होना चाहिए। It should include more number of summative assessment, इसमें समेटिव असेसमेंट ज़्यादा होने चाहिए, जो एग्जाम्स होते हैं वो नहीं। It should emphasize on procedure and knowledge and formulae over understanding. It should be emphasize on procedure, इसको जो पाठ्यक्रम है उसको प्रोसीजर्स और ज्ञान पे ज़्यादा जोर देना चाहिए, तो ये भी हम कह सकते हैं।
या फिर यहाँ लेकिन प्रोसीजर और नॉलेज तक तो ठीक है, लेकिन हम फॉर्मूले आ गया ना कि फॉर्मूले पे ही सिर्फ बेस्ड होना चाहिए, तो ये भी सही नहीं है। ये एम्बिशियस, ये जो है मतलब हम इसका हिंदी रूप पढ़ लेते हैं, इसे महत्वाकांक्षी एवं सुसंगत होना चाहिए। ओके, जिस रुचि के अनुसार, आवश्यकता के अनुसार ये सब होना चाहिए। ए भी सही है और बी भी सही है, एक्टिविटी ओरिएंटेड होना चाहिए। तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन हो जाएगा third option A and B. Okay, got it. Hindi में पढ़ लीजिए, इसे महत्वाकांक्षी और सुसंगत होना चाहिए गणित पाठ्यचर्या, इसे क्रियाकलाप गतिविधि पर केंद्रित होना चाहिए, सही है। इसमें अधिक संख्या में योगात्मक आकलन नहीं होना चाहिए। इसे समझ बोध से अधिक से ऊपर क्रिया वृद्धि और सूत्रों के ज्ञान पर बल देना चाहिए, नहीं। यहाँ क्रिया वृद्धियों तक ठीक था, लेकिन सूत्रों के ज्ञान पर बहुत ज़्यादा वो नहीं करना चाहिए, वो भी प्राथमिक स्तर पर। तो हमारा ए और बी ऑप्शन सही है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, the most appropriate example of student centred classroom in mathematics is. सबसे बेहतर जो एग्जाम्पल है, उदाहरण है स्टूडेंट सेंटर्ड क्लासरूम का। स्टूडेंट सेंटर्ड क्लासरूम क्या होता है, जहाँ उसकी बच्चे की नीड को, इंटरेस्ट को ध्यान में रखा जाता है। ओके, ए तो providing multiple question to every student in the class for practice, बच्चों को बहुत ज़्यादा क्वेश्चन दे देने चाहिए। तो ये चाइल्ड सेंटर नहीं है, टीचर सेंटर्ड है कि बच्चे को क्वेश्चन दे दिया गया और बच्चे शांत बैठे हैं। Teacher is asking every student to solve the problem on the black board. Teacher जो है हर एक बच्चे से पूछ रहे हैं कि क्वेश्चन को आके ब्लैक बोर्ड पे सॉल्व करें। तो इसमें टीचर और स्टूडेंट इंगेज तो हैं, लेकिन हम सेंटर्ड है कि नहीं है इसको हम नहीं कह सकते। दूसरा और ऑप्शन पढ़ लेते हैं, teacher is engaging with student in the classroom to build their mathematical understanding from their personal experience. Teacher ने जो है स्टूडेंट को इंगेज रखा है कि बच्चे जो गणित की समझ को विकसित कर सके अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से, तो ये ज़्यादा सही है। फोर्थ भी पढ़ लेते हैं, teacher is solving the problem on the black board and explaining the algorithm of the student. Teacher आता है, प्रॉब्लम सॉल्व कर देता है और उसके प्रोसेस को बता देता है कि ये इस इस तरह से सॉल्व होगा। तो ये टीचर सेंटर्ड है, स्टूडेंट सेंटर्ड नहीं है। सेकंड भी ऑप्शन सही था, थर्ड भी ऑप्शन सही था, लेकिन थर्ड जो है ज़्यादा सही है। ओके, यहाँ पे भी टीचर और स्टूडेंट दोनों इंगेज तो हैं, लेकिन यहाँ पे ज़्यादा इंगेज है कि बच्चे अपने पूर्व अनुभव से ज्ञान को बना रहे हैं, नोन टू अननोन सीख रहे हैं, तो ये ज़्यादा सही है। ओके, गणित में विद्यार्थी केंद्रित शिक्षा में अति उपयुक्त उदाहरण है। शिक्षक विद्यार्थियों के निजी व्यक्तिगत अनुभवों से उनकी गणितीय समझ के निर्माण हेतु कक्षा में विद्यार्थियों के साथ व्यस्त है। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Which of the following is are most appropriate about the mathematic text book of primary classes. फिर पूछा है कि क्या सबसे सही है प्राथमिक स्तर पर गणित की किताबों को लेके। The problem given in the text book should reduce solution to knowledge of specific tricks. B option है the language used in text book must not be far remove from everyday speech of the student and the book should not include story and other narrative, rather should include a lot of question of a practice. तो देखिए ये थर्ड तो ऑप्शन गलत है कि बुक में ऐसी कहानियाँ और कथन नहीं होने चाहिए और बहुत ज़्यादा क्वेश्चन होने चाहिए प्रैक्टिस करने के लिए, ये सही नहीं है। बी ऑप्शन है the language used in text book must be must not be far remove, जो बच्चों की डेली यूज वाली भाषा है उससे बहुत ज़्यादा अलग नहीं होनी चाहिए कि बच्चे डेली लाइफ में तो कोई और बातचीत में भाषा यूज कर रहे हैं और उसमें बुकों में एकदम हार्ड लैंग्वेज दे रखी है जो उनके समझ में ही नहीं आ रहा है। तो ये ऑप्शन सही है कि बहुत ज़्यादा दूर नहीं होनी चाहिए। एंड फर्स्ट है the problem given in text book should reduce solution to knowledge of specific trick. Problem ऐसे होनी चाहिए जो सॉल्यूशन बहुत बहुत लंबे सॉल्यूशन को रिड्यूस कर सके, स्पेसिफिक ट्रिक्स को कम कर सके। तो यहाँ पे ए ऑप्शन भी सही है। ओके, तो यहाँ पे जो हमारा यहाँ पे भी पढ़ लेते हैं हिंदी में भी हम। पाठ्यक्रम में दी गई समस्याओं के समाधानों को केवल विशेष युक्तियों के ज्ञान तक सीमित होना चाहिए। नहीं, फर्स्ट ऑप्शन फिर हमारा गलत हो जाएगा। केवल स्पेसिफिक स्पेसिफिक ट्रिक से आंसर को सॉल्यूशन बताया जाए तो ये बेहतर चीज़ नहीं है। बी ऑप्शन से ये पाठ्य पुस्तक में उपयोग की गई भाषा विद्यार्थियों की रोजमर्रा की भाषा में बहुत अलग नहीं होनी चाहिए, ये बात सही है। अभ्यास के लिए अनेक प्रश्न होने चाहिए, नहीं, तो मैं यहाँ यहाँ पे हमारा बी ऑप्शन सही हो जाएगा, only B, that is third option सही हो जाएगा। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Which of the following is not related with the process of mathematics teaching and learning?
जो है इनमें से कौन सा जो है MATHEMATICS टीचिंग, गणित के शिक्षण और सीखने में कौन सा प्रोसेस, कौन सी प्रक्रिया सम्मिलित नहीं होती है? Abstraction, investigation, optimization and rote memorization. तो देखिए रोट मेमोराइजेशन तो यहीं से हमारा आंसर कितना सिंपल सा है कि रोट मेमोराइजेशन तो किसी भी सब्जेक्ट्स में नहीं होना चाहिए और ख़ासकर गणित में सवालों को, को तो हम रट ही नहीं सकते। ओके, यहाँ पे हमें समझ विकसित करनी है। तो गणित के सीखने और सिखाने की प्रक्रिया में जो रट्टा मारने की जो प्रक्रिया है ये सम्मिलित नहीं होती है। ओके, निम्नलिखित में कौन सा गणित के शिक्षण में अधिगम के प्रक्रिया में संबंधित नहीं है? अमूर्तन तो बहुत ज़रूरी है, अन्वेषण इन्वेस्टिगेशन भी बहुत ज़रूरी है, स्मृतिकरण ऑप्टिमाइज करना ये भी ज़रूरी है, लेकिन रट कर याद करना ये ज़रूरी नहीं है। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Which of the following is not a step of Polya's problem solving model? Polya's क्या थे? जॉर्ज पोलिया एक मैथमेटिशियन थे, उन्होंने प्रॉब्लम सॉल्विंग, प्रॉब्लम को सॉल्व करने के कुछ तरीके दिए थे। तो उसमें से कौन सा नहीं है, स्टेप कौन सा नहीं है? अंडरस्टैंडिंग द प्रॉब्लम, प्रॉब्लम को तो समझने ही पड़ेंगे। मेमोराइज द एल्गोरिथम, जो एल्गोरिथम है उसको मेमोराइज करेंगे, याद करेंगे। Devise a plan, plan devise करेंगे और पीछे देखेंगे। तो प्रॉब्लम सॉल्विंग के में कौन सा स्टेप नहीं है? ये एल्गोरिथम मेमोराइज करना नहीं है। पहले प्रॉब्लम को देखेंगे, फिर एक प्रॉब्लम डिवाइस करेंगे, सॉरी प्लान को डिवाइस करेंगे, फिर प्लान को कैरी आउट करेंगे और फिर रिजल्ट देखेंगे। ओके, इसमें एल्गोरिथम का कोई वो नहीं है मेमोराइज करने का, रटने का, याद करने का। तो हमारा सेकंड ऑप्शन जो है यहाँ पे सही हो जाएगा इस क्वेश्चन के हिसाब से, क्योंकि हमसे नॉट करके ही पूछा था। ओके, तो निम्नलिखित में कौन सा पोलिया के समस्या समाधान के प्रतिरूप मॉडल का चरण नहीं है? तो कलन विधि को याद करना। बाकी समस्या का समाधान समझना जरूरी है, योजना की युक्ति निकालना, योजना बनाना और पुनः जांचना ये जरूरी है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। While adding three number given as 73 plus 35 plus 27, a student calculate in the following manner. 73 plus 35 plus 27, 35 plus 73 plus 27 is equal to 35 plus 73 plus 27 and is equal to 35 plus 100, 135. Which of the following property of addition of a number of the student has used? कह रहा है एडिशन की कौन सी प्रॉपर्टी जो है यूज की है स्टूडेंट ने। तो यहाँ पे देखिए कौन सी प्रॉपर्टी यूज की है, पहले तो देखिए कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी यूज की है, जैसे a plus B equal to B plus A, okay, और ये तो एसोसिएटिव प्रॉपर्टी है। तो यहाँ पे कम्यूटेटिव और एसोसिएटिव प्रॉपर्टी दोनों यूज कर रहा है, तो यहाँ पे सिंपल सा फर्स्ट आंसर हमारा राइट हो जाएगा। जो छात्र द्वारा किया यूज की गई प्रॉपर्टी है वो कम्यूटेटिव एंड एसोसिएटिव प्रॉपर्टी है। क्रम विनिमय और सहचर नियम का उपयोग किया गया है। ओके, चलते हैं नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन पे। A student solve the problem on multiplication in the following way 35, 23, 75. Okay, कि एक बच्चे को मल्टीप्लिकेशन से प्रॉब्लम दिया गया और उसने इस तरीके से कर दिया। उसने कुछ शायद इस तरीके से किया है, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, वन कैरी रखा होगा, टू थ्री जा six, six plus one seven कर दिया है। Okay, what could be the most probable reason for the error made by the student. तो सबसे ज़्यादा संभावना क्या हो सकती है इस तरह की गलती करने का? पहला, the student is unable to recall the multiplication table up to ten. जो है टेबल जो है स्टूडेंट को जो है टेबल नहीं याद आ रही है दस तक, ठीक है, वो सक्षम नहीं है टेबल याद करने के लिए, तो ऐसा हम नहीं कह सकते। Third, the student has extended the algorithm of addition to multiplication. Student जो ने जो है एडिशन में जो सीखा था वो एल्गोरिथम को मल्टीप्लिकेशन के ऊपर अप्लाई कर दिया है, हाँ हम ये कह सकते हैं। सेकंड ऑप्शन है the student does not know the algorithm of addition. Addition के बारे में स्टूडेंट जानता ही नहीं है, ये भी नहीं है। The student is unable to be regrouping the number while multiplying the number. Student जो है नंबर को रीग्रुप नहीं कर पा रहा है मल्टीप्लिकेशन के दौरान, तो ऐसा भी नहीं है। यहाँ पे जो है वो क्या है, जो उसने एडिशन में सीखा था एल्गोरिथम उसको मल्टीप्लिकेशन के ऊपर एक्सटेंड कर दिया है। ओके, यहाँ पे वो नियम लगा दिया है। तो एक विद्यार्थी गुणन पर समस्या में को निम्नलिखित रूप में हल करता है, तो उसने क्या किया है, विद्यार्थी ने योग के कलन विधि को गुणन के अति विस्तारित कर दिया है। ओके, तो ये था आज का सेशन फ्रेंड्स। आप लोग को सेशन कैसा लगा, कोई डाउट हो, कोई कंफ्यूजन हो तो आप उसे बता सकते हैं, सॉल्यूशन ज़रूर दिया जाएगा। और जो लोग नए हैं वो सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर दें ताकि वो लोग भी इस वीडियो का फ़ायदा उठा सकें। आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे हम लोग जल्दी एक नेक्स्ट क्लास में एक नए क्वेश्चन पेपर के साथ।